Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, हमने जो सीरीज स्टार्ट करी थी वो स्वीट होम की सीरीज थी, जिसके अंदर हमें बहुत ही अलग कॉन्सेप्ट देखने के लिए मिला था, जो कि ज़ॉम्बी से हट के कॉन्सेप्ट था, यानी कि इंसानों के अंदर एक ऐसा डिजीज आया था जो कि उन्हें मॉन्स्टर के अंदर बना देता है। ये एक रेगुलर ज़ॉम्बी सीरीज तो बिल्कुल भी नहीं है, ना ही कोई हॉरर है, ना ही कोई पर्टिकुलर मॉन्स्टर सीरीज है। ये सीरीज इन सब के कॉम्बिनेशन की सीरीज है, जहाँ पे सीजन वन हम लोगों ने खत्म कर दिया था, जिसके बाद हाल ही में सीजन टू रिलीज हुआ है, जिसके अब तक आठ एपिसोड आए थे, पर एपिसोड एक से लेकर डेढ़ घंटे तक के ड्यूरेशन के थे, जिसके अभी तक सात पार्ट ऑलरेडी मैं अपने चैनल पे एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। और आज बारी है Sweet Home season 2 के आखिरी एपिसोड की। गाइस, अब तक सीजन थ्री की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई है, तो गाइस जब भी इसकी इन्फॉर्मेशन आएगी, यानी कि सीजन थर्ड ऑलमोस्ट साल भर बाद ही आएगा, तो जब भी आएगा मैं इसे जरूर एक्सप्लेन करूंगी। गाइस, मेरी आप लोगों से बस एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर हम किसी चीज के ऊपर इतनी ज्यादा मेहनत करते हैं, यानी कि बीस से पच्चीस मिनट तक का वीडियो बनाते हैं, तो प्लीज आप हमें मोटिवेट करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज्यादा से ज्यादा लाइक जरूर करिए। इस एपिसोड के लास्ट में हमारे पास में काफी सारे क्वेश्चंस आ जाएंगे, क्योंकि ये सीजन टू गाइस मुझे ऐसा लगा था कि काफी सारी चीजों के आंसर देके जाएगा, लेकिन उसके उल्टा सीजन टू के आखिरी एट्थ एपिसोड के अंदर उसने इतने सारे क्वेश्चंस छोड़ दिए जिनके आंसर मल्टीपल भी हो सकते हैं। हम उन सारी की सारी कंडीशंस के बारे में बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पे कई सारे कैरेक्टर्स हैं और उन हर एक कैरेक्टर का एंड नहीं दिखाया गया है, बल्कि उसे किसी न किसी मोड़ पे लाके छोड़ दिया गया है। तो एपिसोड के लास्ट तक जरूर रुकिएगा। साथ ही में आपको जो जो लगता होगा आप वो भी मुझे comment सेक्शन के अंदर बताइएगा। स्वीट होम के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि यी क्योंग बुरी तरीके से जल गई थी, यूनसू ने उसकी जान बचाई थी और वो उसे यूनियो के पास में ले आया था। साथ ही में स्टेडियम के अंदर जितने भी लोग रह रहे थे, तभी वहाँ पे एक ब्लैकआउट हुआ, लाइट्स चली गई। इसी के साथ में सार्जेंट के अंदर मॉन्स्टर अपने आप ही दिखने लगा था। सार्जेंट फील कर पा रहे थे कि वो जल्द ही मॉन्स्टर बन जाएंगे और इन्हीं सारी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर एट की शुरुआत होती है। गाइस, स्टार्टिंग का सारा पार्ट डार्क इसलिए है क्योंकि इस वक्त बताया गया है कि स्टेडियम की लाइट्स चली गई है और इसी के साथ में क्रो प्लाटून के कुछ मेंबर्स research लैब के अंदर भी है, तो ये सारा का सारा सीन काफी ज्यादा डार्क होने वाला है। तो मैं बस आपको समझा देती हूँ, जहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि हो क्या रहा था असल के अंदर। एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें सियोंग वॉक दिखाया जाता है जो कि इस वक्त सो रहा था। तभी चीफ आके उसके मुंह के ऊपर हाथ रख दी थी कि चिल्लाओ मत, चिल्लाओ मत। सियोंग वॉक कहता है कि चीफ आप यहाँ पे क्या कर रही हैं? चीफ का कहना था कि मुझे तुमसे बहुत ज्यादा अर्जेंट काम है, क्या तुम मेरी मदद करोगे ना? सियोंग वॉक हाँ कह देता है कि हाँ हाँ चीफ, मैं आपके लिए तो कुछ भी कर सकता हूँ। जिसके बाद में एक सोल्जर सार्जेंट के पास जाता है। इस वक्त सार्जेंट बिल्कुल आउट हो रखे थे, यानी कि वो ऑलमोस्ट मॉन्स्टर बनने ही वाले थे कि तभी ये सोल्जर आके बताता है कि हमें किसी चीज के बारे में पता चला है, लाइट्स अपने आप नहीं गई थी, ब्लैकआउट होने के पीछे एक रीजन है, जान करके किसी ने वायर्स काटे थे और उस वक्त लेवल वन का दरवाजा बंद था। जहाँ पे चीफ पूछते हैं कि यहाँ पे आने की चाबियां किस किस के पास में है। ये सोल्जर बताता है कि चाबी एक तो दूसरे सार्जेंट के पास में है और एक चीफ के पास में है, लेकिन उस वक्त वो दोनों ही जब हम सब इकट्ठा हुए थे तो वहीं पे खड़े थे, तो अगर उन दोनों ने नहीं किया होगा तो फिर किसने किया होगा। जहाँ पे सार्जेंट इधर उधर की चीजों को ढूंढने लगते हैं और कहते हैं कि लाइट आउट जान करके इसलिए किया था ताकि जिसे भी अपना काम पूरा करना था वो अंधेरे के अंदर अपना काम पूरा कर सके। इतनी ही देर में सार्जेंट को वहाँ पे एक रिंग दिखाई देती है, इसका मतलब है कि जरूर किसी लड़की ने ही यहाँ के वायर्स काटे हैं। जिसके बाद में सीन चीफ के ऊपर शिफ्ट हो जाता है जो कि सियोंग वोंग को यहाँ पे ले आई थी और साथ ही में उनका कहना था कि वो सियोंग वोंग को इसलिए यहाँ पर लेकर आई है क्योंकि उन्हें किसी तरीके का काम था। सियोंग वोंग एक इलेक्ट्रिशियन था, लेकिन सियोंग वोंग को यहाँ की चीजें बहुत ज्यादा अलग लग रही थी। कमरा काफी ज्यादा अंधेरा भरा था, काफी सारी चीजें थी और चीफ की बातें भी उसे समझ में नहीं आ रही थी। वो चीफ को कहता है कि मुझसे भी अच्छे अच्छे इलेक्ट्रिशियंस यहाँ पर है, तो आखिर आप मुझे क्यों यहाँ पे लेके आई। जहाँ पे चीफ का कहना था कि ऐसा कुछ भी नहीं है, तुम भी बहुत अच्छे इलेक्ट्रिशियन हो, मैं तो बस तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ, तुम मेरी मदद करो मैं तुम्हारी मदद करूंगी। सियोंग वोंग कहता है कि हाँ बताइए आखिर मुझे करना क्या होगा। जहाँ पे चीफ उसे एक मैप दिखाती है और कहती है कि ये देखो ये हमारा लिविंग रूम है जिसे मैं बड़ा करना चाहती हूँ, लेकिन सार्जेंट मुझे ऐसा कभी भी नहीं करने देगा, तुम जानते हो ना कि मैं तो सबकी भलाई चाहती हूँ। जहाँ पे सियोंग वोंग कहता है कि ऐसा करना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, अगर लिविंग एरिया को ज्यादा बड़ा कर दिया जाएगा इसका मतलब है कि लोगों को रहने की ज्यादा जगह मिलेगी, अगर कोई मॉन्स्टर बन गया दैट मीन्स वो यहाँ पे छुप भी सकता है। अब सियोंग वोंग की कहीं ना कहीं फटने लग गई थी, उसे लग रहा था कि चीफ जरूर कोई ना कोई डाउटफुल लेडी है और वो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ जरूरी करेगी। इतनी ही देर में चीफ ने सियोंग वोंग के हाथ पे एक जोरदार कट लगा दिया था जिससे कंटिन्यूअसली खून बह रहा था। सियोंग वोंग समझ गया कि चीफ गड़बड़ कर रही है और वो सबको जाके बाहर बता देगा कि चीफ अंदर मुझसे कोई गलत काम करवाना चाहती है। तो चीफ कहती है हाँ जरूर जाओ ना, तुम बाहर जाओ, बाहर भी तो लोगों को पता चले कि आखिर तुम में मॉन्स्टर के सिम्टम है, तुम किसको जाके बताओगे, क्रो प्लाटून को जो कि सबसे पहले तुम्हें ही पकड़ेंगे, जैसा कि जूनियर के माँ के साथ हुआ था, उसे आइसोलेशन में डाल दिया था, सेम अब तुम्हारे साथ में भी यही होगा, बोलो ना तुम कुछ बोलते क्यों नहीं हो। अब सियोंग वोंग की बिल्कुल बोलती बंद हो जाती है क्योंकि उसे खुद पता था कि वो मॉन्स्टर बनने वाला है, उसके हाथ में से ब्लड आना रुक गया था, तो अगर वो बाहर जाएगा तो आर्मी उसे ही पकड़ लेगी। जिसके बाद में सीन यहाँ चीफ की बेटी के ऊपर शिफ्ट होता है। यहाँ पे क्रो प्लाटून के कुछ मेंबर्स पहुंच गए थे जो कि चीफ की बेटी को उठा के लेके जाते हैं कि ये रिंग तुम्हारी है ना, अब चलो हमारे साथ में। वो मना ही करती रह जाती है कि ये रिंग मेरी नहीं है, लेकिन अब तो चीफ की बेटी फंस गई थी। यहाँ जब चीफ की बेटी को लेके जाया जा रहा था इसी वक्त ग्रीन होम अपार्टमेंट की पुरानी वाली लेडी कहती है कि मैं मेरे बेटे को नहीं देख पा रही हूँ, काफी देर हो गई है, वो अभी तक मुझे दिख नहीं रहा है, असल के अंदर वो तो वॉशरूम भी अकेले में नहीं जाता है, तो आज आखिर वो कहाँ गया। तो क्रो प्लाटून वाले कहते हैं कि एक बार वापस से पूरे एरिया को अच्छे से देखो, जब वो नहीं मिले तब हमारे पास आना। गाइस ये वही छोटा सा बच्चा है जिसे हम स्टार्टिंग से देख रहे थे। इसी के साथ में हम सार्जेंट को देखते हैं जो कि इस वक्त वायर्स को ठीक करने के लिए उस कमरे में जाने ही वाला था, लेकिन तभी इसे वहाँ पहले से ही कोई दिखाई देता है, ये और कोई नहीं बल्कि चीफ थी। जहाँ पे सार्जेंट कहता है कि मुझे तो लगा ही नहीं था कि तुम लोगों की देखभाल भी करती हो, तुम्हें यहाँ पे किसी से मतलब भी है। लेकिन चीफ कहती है कि मुझे यहाँ पे सबसे मतलब है, मैं यहाँ पे बस मेरा काम कर रही हूँ, क्योंकि लाइट्स जाना ये सारे मेरे अंडर ही आता है। अब तक तो यहाँ पे सार्जेंट और इसी के साथ में क्रो प्लाटून के कुछ मेंबर्स चीफ की खुद की बेटी को उनके सामने लाके खड़ा कर देते हैं। सार्जेंट कहता है कि ये देखो तुम्हारी बेटी ने ही खुद वायर्स काटे हैं, पूछो आखिर इसके पीछे का कारण क्या था, उसने ऐसा क्यों किया। जहाँ पे चीफ की बेटी कहती है कि मुझे कुछ भी नहीं पता है, आखिर माँ आप कुछ बोलती क्यों नहीं है। अब सारा का सारा प्रेशर चीफ के ऊपर आ गया था। असल के अंदर भेजा तो उसी ने ही था अपनी बेटी को लाइट्स ऑफ करने के लिए, लेकिन अब वो सबके सामने तो बोल नहीं सकती थी, इसी कारण वो अपनी बेटी को एक जोरदार चांटा लगा देती है, जैसे कि वो ये बताना चाह रही हूँ कि उसे तो पता ही नहीं कि उसकी बेटी ने क्या किया। अब क्रो प्लाटून वाले उसकी बेटी को उठा के ले जाते हैं और यहाँ पे वो लड़की कंटिन्यूअसली बोलती ही रह जाती है कि माँ आप कुछ बोलती क्यों नहीं है, आपको भी पता है कि मैंने कुछ नहीं किया है, आप कुछ तो बोलिए। जिसके बाद हम स्योंगवॉन को देखते हैं जिसे अब चीफ ने एक नीचे रास्ते पे उतार दिया था। ये असल के अंदर एक रेलवे ट्रैक का रास्ता जैसा दिखाई दे रहा था। उसे बहुत ज्यादा डर लग रहा था, उसे लगा था कि चीफ वापस आएगी ही नहीं, लेकिन चीफ वापस से आती है। तो स्योंगवॉन कहता है कि मुझे तो बहुत ज्यादा डर लग रहा था, मुझे लगा कि आप तो कभी नहीं आएंगे, लेकिन अच्छा हुआ कि आप आ गई। अब बताइए आखिर मुझे क्या करना होगा, मैं आपके लिए सारा काम करूंगा। जहाँ पे चीफ उसे अपने पीछे पीछे लेके जाती है, एक दरवाजा खोलती है जहाँ पे सीढ़ियां थी। स्योंगवॉन्ग ऑलमोस्ट चार पांच सीढ़ी उतर ही चुका था और इतनी ही देर में चीफ ने उसे बहुत ही जोर से धक्का दिया और जाके बेचारा स्योंगवॉन्ग सीधा सीढ़ियों के नीचे गिरा। उसका ऑलमोस्ट एक शोल्डर टूट चुका था और बहुत ज्यादा ब्लड निकल रहा था। वो बस रो रहा था कि चीफ आखिर आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही है, मैं किसी के साथ में भी कुछ नहीं करूंगा, मैं मॉन्स्टर नहीं बनूंगा, मैं किसी को नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगा कि आपने मेरे साथ क्या किया, प्लीज मुझे यहाँ से बचा लीजिए, मैंने किसी का कुछ नहीं किया है। स्योंगवॉन्ग बस रोता ही रह जाता है, लेकिन चीफ उसकी एक भी नहीं सुनती। उसे नीचे गिराने के बाद में वो दरवाजा बंद कर देती है और बाहर से रोती हुई कहती है कि मैं कभी भी नहीं चाहती थी कि मैं तुमको नुकसान पहुंचाऊं, तुम्हें होश में आना ही नहीं चाहिए था, काश तुम होश में नहीं आते तो तुम यहाँ पे बिना दर्द के रह सकते थे, लेकिन मेरे पास में भी कोई उपाय नहीं था। अब आखिर चीफ ने इस सीढ़ियों के नीचे किस चीज को छुपा के रखा था? गाइज ये सबसे पहला बड़ा सस्पेंस है। हालांकि मुझे इसका आंसर पता है जो कि मैं आपको एपिसोड के लास्ट में बताऊंगी। साथ ही में उसने स्योंगवॉन्ग को सीढ़ियों के नीचे घायल करके क्यों गिराया, ये भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। इसका आंसर भी गाइज मैं आपको लास्ट के अंदर ही दूंगी। अब सीन जिसके बाद में गाइज यहाँ research लैब के अंदर शिफ्ट हो जाता है, जहाँ पे क्रो प्लाटून वाले इधर उधर भाग ही रहे थे दो दो की टीम बना के, जहाँ पे एक सोल्जर अपने दूसरे सोल्जर से कहता है कि हमें यहाँ से चले जाना चाहिए, लेकिन सामने वाला सोल्जर कहता है कि अगर यहाँ पे उस सोल्जर की बजाय तुम भी होते तो मैं यहाँ से बिल्कुल भी नहीं जाता, मैं सबके लिए बिल्कुल इक्वली उतना ही हूँ जितना कि तुम्हारे लिए हूँ, अगर तुम मुसीबत में होते तो क्या मैं तुम्हें छोड़ के चला जाता? नहीं ना। तो ये सामने वाला सोल्जर कहता है कि बस मेरे ऊपर डर हावी हो गया है और मुझे बहुत ज्यादा डर लग रहा है कि हम जिंदा भी बचेंगे या नहीं बचेंगे। तो सामने वाला सोल्जर कहता है कि तुम्हें अपने डर को मिटाना होगा, हमें अपने सोल्जर को ढूंढना ही पड़ेगा, हम यहाँ से उसे लिए बिना बिल्कुल नहीं जाएंगे। यहाँ दूसरी तरफ जो डॉक्टर लिम वाले दो सोल्जर्स थे, अब वो दोनों भी आगे निकल गए थे। उन्हें पता था कि बाहर का माहौल बहुत ज्यादा खराब है, तो ये आपस में बात करते हैं कि आखिर डॉक्टर लिम का क्या होगा। जहाँ पे एक सोल्जर कहता है कि हमने तो पहले ही कहा था डॉक्टर लिम को साथ चलने के लिए, अब वो ही नहीं चले तो ये उनकी मर्जी होगी। जब ये लोग आगे चलते हैं तो इनके सामने एक बहुत ही अलग तरीके का सीन आता है। जमीन टूटी हुई थी जहाँ पे दो बहुत ही बड़े बड़े खड्डे थे। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि उन दोनों खड्डों के अंदर काफी सारे इंसान थे। एक खड्डे के अंदर आधे इंसान ऐसे जो कि मॉन्स्टर बन गए थे और एक खड्डे के अंदर जो कि मतलब नॉर्मल इंसान जैसे इंसान थे। ये सोल्जर्स आपस में बातें करने लगते हैं कि आखिर इन्हें यहाँ पे क्यों रखा गया है, यहाँ पे इन्हें लाया कौन होगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि इन दोनों के बीच में दीवार है, यानी कि इन्हें अलग अलग रखा गया है। इसका मतलब है कि यहाँ पे कोई तो है जो कि इन चीजों को मैनेज कर रहा है। इतनी ही देर में अंदर से निकल के कुछ लोग इनका पैर पकड़ लेते हैं। दोनों सोल्जर कंटिन्यूअसली फायर करना स्टार्ट करते हैं, शूट करते हैं, आग लगाने लगते हैं और खुद की जान बचाने लगते हैं। तभी यहाँ पे एक आदमी आके इनके सामने खड़ा हो जाता है जो कि कहता है कि अगर तुम्हें अपनी जान बचानी है तो मेरे साथ चलो। दोनों ही सोल्जर आगे बढ़ते हैं। यह आदमी इन दोनों सोल्जर को एक कमरे के अंदर भेजता है और पीछे से दरवाजा बंद कर देता है। सीन जिसके बाद में बाकी दूसरे दो सोल्जर्स के ऊपर शिफ्ट होता है, जो कि डॉक्टर लिम के बताई हुई जगहों पे इधर उधर जाने लगते हैं कि शायद वहाँ से इन्हें कुछ तो दवाइयाँ वगैरह मिल सकती है। कमरे में जाने के बाद पहले तो ये पूरे कमरे को चेक करते हैं कि यहाँ पे कोई है तो नहीं। उसके बाद में जो जो इंपॉर्टेंट चीजें, दवाई वगैरह सब कुछ मिल रही है वो अपने साथ में लेने लगते हैं। सीन जिसके बाद में डॉक्टर लिम के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। वो तो यहाँ पे पूरी तरीके से research करने के लिए ही आए थे, इसी के कारण जो एक अजीब ही तरीके का शेल था मॉन्स्टर का, उसी के अंदर जाके बैठ जाता है और उस ऊपर वाले मॉन्स्टर को निहारने लगता है और फिर कहता है कि तुम कैसे हो, मुझे तुमसे बातें करनी है, क्या तुम्हारी कोई फैमिली भी है या फिर तुम यहाँ पे अकेले रहते हो? सच बताऊं तो मुझे भी इन सब चीजों को फील करना है, इसी के कारण मैं आज यहाँ पर हूँ। मैं बस इन सारी चीजों को देखना चाहता हूँ कि तुम आखिर यहाँ पे कर क्या रहे हो और आगे जाके तुम क्या बन जाओगे। जिसके बाद में डॉक्टर लिम बस आराम करते हैं यहाँ पे बैठ के। दूसरी तरफ वही दोनों सोल्जर्स ये सोच रहे थे कि आखिर कुछ देर बाद में इनका क्या होगा, क्या इन्हें अपने बाकी के दोस्त मिल जाएंगे या फिर इन्हें खाली हाथ ही जाना पड़ेगा। इतनी ही देर में इन्हें कुछ आवाज आती है, ऐसा लग रहा था कि जैसे कबर्ड के अंदर कोई तो मॉन्स्टर है। इसी के कारण ये कबर्ड को खोलते हैं, लेकिन उसके अंदर कोई मॉन्स्टर नहीं बल्कि एक लड़की मिलती है। तो ये सोल्जर उसे बाहर निकालते हैं और कहते हैं कि तुम मॉन्स्टर तो नहीं हो ना, अपनी आंखें ऊपर करो। और उस लड़की के बाहर आने के बाद में पता चलता है कि वो मॉन्स्टर तो बिल्कुल भी नहीं है। इसी के कारण अब उसे पूछा जाता है कि तुम्हारा नाम क्या है, तुम यहाँ पे क्या कर रही हो। जहाँ पे लड़की कहती है कि क्या आप लोग सोल्जर हो? तो ये सोल्जर्स बताते हैं कि नहीं, सोल्जर तो हम बहुत पहले थे, अब हम बस लोगों की मदद करते हैं। ये सोल्जर्स पूछते हैं कि तुम आखिर यहाँ पे क्या कर रही हो अकेली, क्या यहाँ पे मॉन्स्टर्स नहीं आते, क्या तुम्हें मॉन्स्टर से डर नहीं लगता? तो ये लड़की बताती है कि नहीं, यहाँ पे कोई भी मॉन्स्टर नहीं आता है। ये सोल्जर्स पूछते हैं कि क्या तुमने हमारे जैसे एक लड़के को यहाँ पे देखा है, प्लीज हमारी मदद करो, वो यहीं पे ही है, तुम हमें बता सकती हो कि वो आखिर कहाँ पर है। जहाँ पे ये लड़की उनकी मदद करने के लिए हाँ कर देती है। जिसके बाद में सीन गाइज यहाँ पे यूनसू के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। यूनसू अपने साथ में यी क्योंग को कंधे पे डाल के एक हॉस्पिटल की तरफ जा रहा था, जहाँ पे योंग यी क्योंग को चेक करता है और उसे पता चलता है कि अगर वो जली है that means उसकी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की कमी हुई है और मोनोऑक्साइड काफी ज्यादा भर गया है। अगर कुछ देर के अंदर उसे ऑक्सीजन नहीं मिली तो उसके ऑर्गन्स काम करना बंद कर देंगे। इसी के कारण अब ये सारे के सारे ऑक्सीजन पंप ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। इन्हें एक पंप मिल भी जाता है लेकिन उसके अंदर ऑक्सीजन खत्म हो गई थी। अब आखिर एंड टाइम भी ऑक्सीजन कहाँ से लाएंगे? और अगर ये स्टेडियम की तरफ भी भागते हैं तो भी यी क्योंग के पास इतना टाइम नहीं था कि वो जिंदा रह पाए, यानी कि योंग के पास कोई ऑप्शन नहीं था उसे बचाने के लिए। जहाँ पे यूनियो कहती है कि आखिर तुम कुछ तो कर सकते हो, हम कहीं पे जाके कोई तो मदद ला सकते हैं, अगर तुम नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं, मैं खुद कर लूंगी ये काम। जिसके बाद में सीन यहाँ हानि के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। वो इस वक्त इस बस वाले अंकल के साथ में ही बैठी थी और कहती है तुम यार बहुत अलग तरीके के इंसान हो, मुझे लगा था कि तुम बेकार इंसान हो, लेकिन तुम तो दिल से भी उससे भी ज्यादा बेकार इंसान हो। आखिर तुम उन लोगों की मदद कर सकते थे, तुमने उनकी मदद क्यों नहीं करी? और आखिर मुझ में ऐसा क्या है, क्या मैं आगे जाके मॉन्स्टर नहीं बनूंगी? लेकिन एक बात तो जरूर है, वो जो लड़की थी ना, यहाँ पे यूनियो की बात कर रही थी हानि, कि उस लड़की की आंखों में अलग ही तरीके की चमक थी, बहुत ज्यादा जुनून था, वो लड़की सच में एक फाइटर है, लेकिन मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। जहाँ पे अभी बस वाले अंकल कहते हैं कि तुम उनसे बहुत ज्यादा अलग हो, तुम मॉन्स्टर बन भी नहीं सकती, तुम में वो जुनून ही नहीं है, तुम में कुछ पाने की इच्छा ही नहीं है, यही कारण है कि तुम मॉन्स्टर कभी नहीं बन सकती। और रही बात हमारे जाने की, तो हम वहाँ पे कभी नहीं जाएंगे उन लोगों के पास में, हम ऐसी जगह जाएंगे जहाँ पे कोई भी इंसान नहीं हो। तो हानि कहती है फिर तो मैं बोर होके मर जाऊंगी, मुझे नहीं जाना उस जगह पे। लेकिन ये बस वाले अंकल हानि की बात नहीं मानते और वहाँ से गाड़ी निकाल के निकल जाते हैं। जिसके बाद में हम यूनियो को देखते हैं जो कि ही क्योंग को बस देख ही रही थी कि उसकी हालत कितनी ज्यादा खराब हो गई है। उसके बाद में वो बेंच पे आके बैठ जाती है और अब यहाँ पे ह्यूनसू भी आके बैठ जाता है। आखिर एक साल बाद में ये दोनों आपस में बात कर रहे थे, जहाँ पे ह्यूनसू कहता है कि मुझे तुमसे कुछ पूछना भी था, ग्रीन होम अपार्टमेंट्स के अंदर जितने भी लोग थे वो सब लोग कैसे हैं। जहाँ पे योन्यू बताती है कि काफी सारे लोग मर गए हैं, यानी कि हमने खुद देखा था जैसे जीसू मरी थी, वो छोटी सी बच्ची मरी थी, इसी के साथ में वो जो एक आदमी जो कि मॉन्स्टर बन गया था वो मरा था। तो यूनियू उन सब के बारे में बताती है। ये बात सुन के ह्यूनसू को बहुत ज्यादा बुरा लगता है, जिसके बाद में अब ये दोनों ही यी क्योंग के बारे में भी बात करने लगते हैं कि आखिर यी क्योंग के लिए इन्होंने कितना कुछ किया, लेकिन फिर भी आज ये लोग इसकी जान नहीं बचा पाए। यूनियू का कहना था कि हम उसे इस हालत में नहीं छोड़ सकते। जहाँ पे ह्यूनसू कहता है कि हमने हर मुमकिन कोशिश करी, पूरी की पूरी शिप के अंदर आग लग गई थी, फिर भी वो वहाँ से भागी नहीं, असल के अंदर वो खुद भी जीना नहीं चाहती थी। जहाँ पे यूनियो कहती है कि आखिर इसके पीछे का रीजन क्या है। यूनियो को असल के अंदर यी क्योंग और उसके बेटे के बीच के रिलेशन के बारे में ज्यादा कुछ नहीं पता था। जिसके बाद में अब यहाँ पे यूनियो अपने पास में रखी एक चिट को ओपन करती है। इसके अंदर वही सारे नाम लिखे हुए थे जो कि उसके भाई ने लिखे थे, जो लोग भी इन्फेक्टेड हो गए थे। आखिरी नाम उसका खुद का था। वो यूनसू से कहती है कि मुझे तुमसे एक बात पूछनी थी, क्या तुम मुझे बताओगे कि आखिर मेरा भाई कैसा था, उसने तुम्हें आखिरी बार क्या बोला था, उसमें क्या चेंजेस आए थे। यूनसू कहता है कि हाँ, मैं आखिरी बार उससे मिला था, लेकिन उसमें कोई भी चेंजेस नहीं आए थे, वो बिल्कुल नॉर्मल इंसान की तरह ही था, वो बहुत अच्छा इंसान था। यूनियो का अभी भी कहना था कि एक बार बस वो उससे मिलना चाहती है, बस एक बार, अगर वो जिंदा रहे चाहे मर जाए चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन एक बार वो अपने भाई से वापस से मिलना चाहती है। इसी के साथ में वो ह्यूनसू को थैंक यू भी बोलती है कि वो उसके लाइफ के अंदर वापस आ गया, क्योंकि उसने उसे बहुत ज्यादा मिस किया और उसे ह्यूनसू की जरूरत भी थी। असल के अंदर गाइस हमने जब फर्स्ट सीजन देखा था तब हमें पता चला था कि ये जो यूनियो है वो कहीं ना कहीं ह्यूनसू को पसंद करती है और ह्यूनसू भी कहीं ना कहीं यूनियो को पसंद करता था। लेकिन इस सेकंड सीजन के अंदर हमें ये दिखाया गया है कि जो योंग है वो यूनियो को पसंद करता है, क्योंकि वो उसका पीछा छोड़ ही नहीं रहा है, हर वक्त उसका साथ देने के लिए हमेशा उसके पीछे पीछे रहता है। जिसके बाद में सीन यहाँ योंग के ऊपर ही शिफ्ट होता है। ह्यूनसू यहाँ से जाने लगता है तो योंग उसे पूछता है कि क्या मैं तुमसे कुछ देर बात कर सकता हूँ, क्या तुम वही इंसान हो जिसे यूनियो ढूंढ रही थी? जहाँ पे ह्यूनसू कहता है कि नहीं, मैं वो इंसान बिल्कुल भी नहीं हूँ जिसे वो ढूंढ रही है, वो इंसान अलग है और शायद मैं उसे जरूर ढूंढ के ले आऊंगा। योंग को काफी ज्यादा क्यूरियोसिटी थी यूनसू के घाव को देखने में, इसी के कारण वो पूछ भी लेता है कि क्या मैं तुम्हारे घाव को देख सकता हूँ, क्या तुम ठीक तो हो ना, तुम तो काफी ज्यादा दर्द झेल रहे हो। जहाँ पे ह्यूनसू इसके लिए मना कर देता है और कहता है कि मुझे अभी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट काम के लिए जाना है, किसी को वापस लेकर आना है, किसी से मिलाने के लिए। पहले तो ऐसा लग रहा था गाइस कि वो यूनियो के लिए गया है उसके भाई योनियो को ढूंढने के लिए, लेकिन बाद में पता चलता है जब वो उसे नर्सरी के अंदर पहुंचता है और वहां पे जाके आवाज लगाता है कि एक बार अपनी माँ से मिल लो, तब हमें पता चलता है कि ह्यूनसू तो यहाँ पे यी को बुलाने के लिए गया है। ये वही नर्सरी थी जहाँ पे हमने यी को पहली बार देखा था। वो कहता है कि आखिरी बार मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, बस एक बार मेरे साथ चलो। इसी वक्त यी सामने आ जाती है और ह्यूनसू को कहती है आखिर मैं क्यों चलूं अपनी माँ के पास में, उन्होंने मेरे लिए क्या किया है, वो मुझे पसंद तक भी नहीं करती है, वो मुझे अपनी बेटी मानती ही नहीं है, तो आखिर मैं क्यों चलूं तुम्हारे साथ। जहाँ पे ह्यूनसू से बहुत रिक्वेस्ट करता है कि प्लीज मेरी बात समझो, वो मरने वाली है। जहाँ पे ये कहती है कि अगर वो मरने वाली है तो आप उनकी मदद क्यों नहीं करते। जहाँ पे ह्यूनसू कहता है कि अगर मैं उनकी मदद कर पाता तो मैं जरूर करता, मैं आखिर तुम्हें क्यों बुलाता फिर। जहाँ पे ये कहती है कि आप क्या चाहते हैं कि वो जिंदा रहे, वो ना मरे। जहाँ पे ह्यूनसू कहता है कि हाँ बिल्कुल मैं ऐसा ही चाहता हूँ कि वो ना मरे। जिसके बाद में ये अब ह्यूनसू की बात मान लेती है और ह्यूनसू का हाथ पकड़ के चलने लग जाती है। यहाँ पे हम यूनियो को देखते हैं जिसके पास में योंग आके बैठ गया था और बातचीत करने लगता है कि आखिर ह्यूनसू वही इंसान है ना जिसने चीफ को मारा था। यूनियो मना कर देती है कि तुम फालतू के इल्जाम उसके ऊपर मत लगाओ, असल के अंदर चीफ ही वो इंसान था जिसके अंदर काफी सारे सिम्टम्स थे, वो मॉन्स्टर बन गया था, उसने मेरे ऊपर अटैक किया था, वो भी मॉन्स्टर बन के, इस चक्कर के अंदर मैंने उसे मारा था। तो योंग कहता है आखिर तुमने ये बात अब तक छुपा के क्यों रखी, तुमने सबको ऐसा क्यों कहने दिया कि तुम एक मर्डरर हो, तुमने ये बात क्यों नहीं बताई कभी। यूनियो कहती है कि चीफ ने हमें रहने की जगह दी थी, उनका स्टेडियम हम लोगों के पास था, इस चक्कर में मैंने कभी उन पे इल्जाम नहीं लगाया और ना ही क्रो प्लाटून को इस बारे में बताया। मुझे उस वक्त तक नहीं पता था कि मेरी जान बचाने वाला और कोई नहीं बल्कि ह्यूनसू था, और अगर मैं क्रो प्लाटून को बता दी थी तो काफी सारी चीजें गड़बड़ हो जाती। इतनी ही देर में अंदर से आवाज आती है जहाँ पे यी क्योंग काफी ज्यादा तड़प रही थी, यानी कि ऑलमोस्ट मरने ही वाली थी। इतनी ही देर में ह्यूनसू पहुंच जाता है उसकी बेटी यानी कि यी को लेकर। वो यी क्योंग को कहता है कि देखो मैं तुमसे मिलाने के लिए किसी को लेकर आया हूँ। यी सामने आ जाती है और ह्यूनसू यहाँ से चला जाता है। यी क्योंग मरने वाली थी, लेकिन मरने से पहले वो अपनी बेटी को कहती है कि मुझे माफ कर देना, मैं एक बहुत ही बुरी माँ साबित हुई हूँ। ये इस वक्त तक कुछ भी नहीं कह रही थी और बस अपनी माँ को यूं तड़पते हुए ही देख रही थी। जिसके बाद में यी ने अपनी माँ का हाथ पकड़ा और एकदम से मानो न जाने क्या काफी सारी चीजें बदल गई और यी क्योंग की अपने आप ही सांसें यहाँ पे रुक गई। जिसके बाद में यी ने अपनी माँ का हाथ छोड़ा और वहाँ से बाहर आ गई। तो बाहर वाले सारे लोग यी को पूछते हैं कि अरे तुम्हें थोड़ी देर तो अंदर रहना चाहिए था ना, आखिर वो तुम्हारी माँ है, तुम थोड़ी देर तो उनके साथ रहती। जहाँ पे ये कहती है कि नहीं तुम लोग रोना बंद करो, अब वो नहीं मरेंगी, तुम यही तो चाहते थे ना, वो जिंदा रहेंगी। जिसके बाद में ये यहाँ से चली जाती है और एकदम से आवाज आती है कि जैसे यी क्योंग नीचे गिर गई है। अंदर आके जब सब देखते हैं तो सबको पता चलता है कि यी क्योंग सांस नहीं ले रही है बल्कि वो मर गई है। तो यहाँ पे यूनसू जो कि उससे बहुत ज्यादा अटैच था वो बहुत बुरी तरीके से रोने लगता है। साथ ही में अब तो यून और योंग वो भी खड़े खड़े परेशान हो जाते हैं कि आखिर हम उसे नहीं बचा पाए। लेकिन अगले ही मोमेंट यहाँ पे बहुत बड़ा चेंज आता है, यानी कि यी क्योंग वापस से जिंदा हो गई थी और उसकी पूरी की पूरी बॉडी बदलने लगी थी। एक मॉन्स्टर के अंदर उसकी आधी बॉडी ब्लैक हो चुकी थी और सारे कपड़े फटने लगे थे, यानी कि देखते ही देखते वो एक मॉन्स्टर में बदलने लगी थी। यून और योंग को समझ ही नहीं आता कि आखिर यी क्योंग के अंदर किसी भी तरीके के मॉन्स्टर के सिम्टम नहीं थे, तो आखिर उसके साथ ऐसा कैसे हो रहा है। तब यहाँ पे ह्यूनसू बताता है कि ये सब कुछ उसकी बेटी ने किया था, वो इंसानों को मॉन्स्टर में बदल सकती है और उसने अपनी माँ को भी मॉन्स्टर के अंदर ही बदल दिया। अब तो यहाँ पे यी क्योंग खड़ी हो जाती है। योंग सबकी सेफ्टी के लिए यी क्योंग को शूट भी कर देता है, लेकिन आखिर शूट से फर्क क्या पड़ता, वो तो एक मॉन्स्टर में बदल गई थी। जहाँ पे ह्यूनसू इन दोनों को कहता है कि अभी के अभी जाओ यहाँ से, यहाँ की चीजें मैं देख लूंगा। तो यूनियो कहती है कि मैं आखिर तुम्हें छोड़ के कैसे जाऊंगी, वो भी इस हालत के अंदर। तो ह्यूनसू कहता है कि अभी के अभी चले जाओ, ये तुम्हारे लिए ज्यादा अच्छा होगा। हम यहाँ पे देख पा रहे थे कि जो यी क्योंग एक मॉन्स्टर के अंदर बदली थी वो खुद के ऊपर बहुत ज्यादा कंट्रोल करने की कोशिश कर रही थी, यानी कि उसका एक हाथ इंसान का ही था, आधा दिमाग आधा इमोशन सब कुछ इंसान का ही था, लेकिन आधी बॉडी पूरी की पूरी एक मॉन्स्टर में बदल गई थी। वो नहीं चाहती थी कि वो ह्यूनसू के ऊपर अटैक करे, लेकिन जो उसकी हाफ बॉडी जो कि मॉन्स्टर की थी वो उसके ऊपर अटैक कर रही थी। जैसे ही उसने ह्यूनसू को टच किया तो ह्यूनसू के दिमाग में सारी की सारी मेमोरीज आ गई, जितनी भी अभी तक यी क्योंग सारी चीजों को झेल रही थी, वो सारी चीजें ह्यूनसू देख रहा था और अब उसे फील होता है कि आखिर जो यी क्योंग है वो कितना ज्यादा दुख के अंदर है। इसी के कारण अब वो उसे पकड़ लेता है और अब बाकी की भी चीजें उसके सामने आने लगती है, यानी कि यी के साथ उसकी जितनी भी मेमोरी थी, उसका मॉन्स्टर बनना, उसने अपनी बेटी को शूट करना और हर वक्त बस परेशान होते रहना, ह्यूनसू इन चीजों को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। इसी के कारण उसने अब यी क्योंग को एक तरीके से मुक्ति दे दी थी, यानी कि उसे मार दिया था और उसके बाद में जो जमीन में बहुत बड़ा खड्डा था उसके अंदर फेंक दिया था। ह्यूनसू ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहता था, लेकिन जब यी क्योंग इतनी ज्यादा मुसीबत के अंदर थी तो उसे और ज्यादा दर्द ना मिले, इस चक्कर के अंदर ह्यूनसू ने यी क्योंग को मार दिया। जिसके बाद में सीन यहाँ यूनियो के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। यहाँ पे योंग उसे पूछता है कि आखिर तुम अब यहाँ पे कितनी देर तक बैठी रहोगी, जहाँ पे यूनियो कहती है कि अब मुझे वो इंसान मिल गया है जिसे मैं ढूंढ रही थी। हालांकि वो ह्यूनसू की बात नहीं कर रही थी, लेकिन फिर भी ह्यूनसू से उसका काफी ज्यादा अटैचमेंट था। तो वो कहती है कि मैं अब यहीं पे रहूंगी, मुझे कहीं भी नहीं जाना। योंग कहता है कि तुम्हें शायद हमारे साथ चलना चाहिए, तुम काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो, तुम किसी भी सिचुएशन में किसी से भी फाइट कर सकती हो। यूनियो कहती है कि हाँ मुझे पता है कि मैं फाइट कर सकती हूँ और मैं अब यहाँ से जाऊंगी भी नहीं। साफ साफ दिखाई दे रहा था कि योंग यूनियो को कितना ज्यादा पसंद करता है और वो नहीं चाहता था कि यूनियो किसी भी मुसीबत के अंदर रहे, लेकिन उसे ये भी पता चल गया था कि वो ह्यूनसू को पसंद करती है। इस चक्कर के अंदर वो योंग को आखिरी गुड बाय बोल के वहां से जाने लगता है। उसे हाथ भी मिलाना चाहता था लेकिन यूनियो उससे हाथ तक भी नहीं मिलाती और यहाँ से योंग बेचारा चला जाता है। सीन जिसके बाद में हानी के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। ये बस वाले अंकल एक जगह नीचे उतर और बाहर की जगह देखते हैं कि अब इन्हें आखिर जाना किस तरफ है। वो अपनी दारू की बोतल उठाते हैं और गट गट करके काफी सारी दारू पी जाते हैं। कुछ ही देर के अंदर जब वो पलटते हैं, जब उनके पैर लड़खड़ाते हैं तो वो पीछे घूम के हानी को देखते हैं और हानी कहती है कि अरे यार सॉरी अंकल, मुझे माफ कर देना। जितनी देर में तो ये बस वाले अंकल गाली बकते हैं और सीधा बेहोश हो जाते हैं। असल के अंदर हानी ने उनकी ड्रिंक के अंदर काफी सारा वो जहर मिला दिया था जिससे कि वो बेहोश हो जाए। हानी जिसके बाद उन्हें उठा के बस के अंदर सुला देती है। हालांकि उसे कार चलानी तक भी नहीं आती थी, लेकिन उसी वक्त उसने गियर आगे पीछे किया, क्लच मारा और उसके बाद में गाड़ी चलानी शुरू कर दी। हालांकि अब ये सेकंड नंबर का सबसे बड़ा सस्पेंस था कि अब हानी इस अंकल को लेके कहाँ पे जाएगी। जिसके बाद में सीन उन दो सोल्जर्स के ऊपर शिफ्ट हो जाता है जो कि research लैब के अंदर थे, जिन्हें वो लड़की मिली थी। अब उस लड़की के साथ साथ में ये दोनों उस कमरे के अंदर पहुंच जाते हैं जहाँ पे एक तरीके का केज बना हुआ था और उसके अंदर कुछ इंसान थे। ये सोल्जर्स उन्हें शूट करने वाले थे तो ये लड़की मना कर देती है कि ऐसा मत करो, ये लोग आइसोलेशन में हैं, ये लोग अभी तक मॉन्स्टर नहीं बने हैं, बस इनके अंदर सिम्टम्स हैं। तो ये सोल्जर कहते हैं कि तुमने ही तो कहा था कि यहाँ पे मॉन्स्टर नहीं आते। तो लड़की कहती है कि हाँ मैं झूठ नहीं बोल रही कि यहाँ पे मॉन्स्टर नहीं आते हैं। जिसके बाद में पूछते हैं कि बताओ आखिर हमारा सोल्जर कहाँ पे है। तो ये लड़की सामने की तरफ इशारा करती है जहाँ पे एक गेट लगा था और नीचे छोटी सी विंडो ओपन थी। तभी उसके अंदर से एक हाथ बाहर निकलता है और ये वही हाथ था जो कि इनके सोल्जर का था, यानी कि वही सोल्जर जो कि गुम हो गया था। अब ये लोग उस दरवाजे को खोलने की बहुत कोशिश करते हैं, शूट भी करते हैं, लेकिन वो दरवाजा खुलता ही नहीं है। जहाँ पे एक सोल्जर को समझ में आता है, वो उस लड़की को कहते हैं कि तुमने कहा था ना कि यहाँ पे और भी सर्वाइवर्स हैं, बताओ या तो तुम ये गेट खोलो या फिर उन सर्वाइवर्स के पास में लेके चलो। एक सोल्जर यहीं पे रुक जाता है जबकि दूसरा सोल्जर इस लड़की के साथ में बाकी लोगों को ढूंढने के लिए चला जाता है। सीन जिसके बाद में डॉक्टर लिम पे शिफ्ट हो जाता है जो कि इस वक्त बस खुद के मॉन्स्टर बनने का वेट कर रहे थे, लेकिन अब उनसे रहा भी नहीं जा रहा था। उन्हें बस इस चीज को चेक करना था कि आखिर ये चीज है क्या। इसी के कारण वो खड़े होते हैं, उस एग को हाथ लगाते हैं और इतनी ही देर में आवाज आती है कि कोई यहाँ पे आ रहा है।
बड़े बड़े शूज की आवाज आती है जो कि सीढ़ियों से नीचे उतरता है, डॉक्टर लिम को देखता है और वापस घूम के जाने लगता है। डॉक्टर लिम अपने हाथ में एक डंडा उठा लेते हैं, जैसे कि इनके डंडे से ही मॉन्स्टर उन्हें मारेगा नहीं, पागल आदमी। फिर वो आवाज देने लगते हैं कि अरे अरे कौन हो तुम, रुको रुको मेरे लिए तो रुको। डॉक्टर लिम उसके पीछे पीछे निकल जाते हैं। साफ दिख रहा था कि वो आदमी और कोई नहीं बल्कि सैंगवॉक है, जिसके अंदर मियोंग का मॉन्स्टर है। यहाँ पे हम उस सोल्जर को देखते हैं जो कि दरवाजे के अंदर बंद था और बाहर वाला सोल्जर कहता है कि देखो हम तुम्हें यहाँ से ले जाएंगे, तुम्हारी गर्लफ्रेंड तुम्हारी बहुत ज्यादा चिंता कर रही है। तभी ये अंदर वाला सोल्जर कुछ टैबलेट्स निकाल के बाहर वाले सोल्जर को दे देता है। तो ये बाहर वाला सोल्जर कहता है कि तुम पागल हो गए हो क्या, तुम हमारे साथ चलोगे, मैं तुम्हें यहाँ से लेके ही जाऊंगा। लेकिन अंदर वाला सोल्जर बोलना स्टार्ट करता है कि यहाँ से कोई भी बाहर नहीं जा सकता, ये एक बहुत बड़ा ट्रैप है, हम सब लोग यहाँ पे फंस गए हैं, हम यहाँ से कभी बाहर नहीं निकल सकते। अब आखिर ये ट्रैप बनाया किसने है और कौन इन लोगों को फंसा रहा है, वो कहानी अब स्टार्ट होती है। वो सोल्जर जो कि लड़की के साथ निकला था वो इसी आदमी के पास पहुंच जाता है जिसने पहले ही दो सोल्जर्स को दरवाजे के अंदर बंद किया था। ये सोल्जर आता है और गन पॉइंट करता है और कहता है कि अभी के अभी चलो, मुझे बस तुमसे एक ही काम है कि मुझे मेरे दोस्त को लेके यहाँ से बाहर जाना है। जहाँ पे ये आदमी मना कर देता है कि मुझे तुमसे बात नहीं करनी, तो सोल्जर शूट कर देता है और कहता है कि मुझे तुमसे बात नहीं करनी बल्कि मैं तुम्हें ऑर्डर दे रहा हूँ कि मेरे दोस्त का दरवाजा अभी के अभी खोलो। जहाँ पे ये आदमी कहता है कि उसे खोलना काफी ज्यादा मुश्किल होगा, हमने उसे आइसोलेशन के अंदर रखा है और उसे बस आखिरी मौका दिया जा रहा है ताकि वो हम लोगों जैसा बन जाए, नहीं तो उसके लिए ही नुकसान होगा। इस सोल्जर को कुछ समझ नहीं आता कि आखिर ये आदमी बोलना क्या चाह रहा है। जिसके बाद में सीन बाकी दो सोल्जर्स के ऊपर शिफ्ट हो जाता है जो कि इस वक्त एक कमरे के अंदर बंद थे। इन्हें न जाने किस तरीके की छोटी मोटी सी आवाज आने लगती है, जैसे कि कोई सीटी मार रहा है, तो ये काफी ज्यादा अलर्ट हो जाते हैं, इधर उधर देखने लगते हैं, शूट भी करने लगते हैं, लेकिन इन्हें कुछ भी नहीं दिखाई देता, बाहर का भी सीन नहीं दिखाई देता। और तभी उस वक्त ऊपर से एक मॉन्स्टर आता है जो कि इन्हीं में से एक सोल्जर को पकड़ लेता है और ऑलमोस्ट उसकी जान ले लेता है और नीचे गिरा देता है। बेचारा दूसरा वाला सोल्जर देखता ही रह जाता है कि एकदम से उसके साथ में क्या हो गया। वापस से उसी ब्लैक कोट के ऊपर सीन शिफ्ट हो जाता है जो कि अपने पास बैठी वाली लड़की को ऑर्डर देता है कि इसे मार दो। असल के अंदर यहाँ पे जो लड़की बैठी थी वो एक इंसान बिल्कुल भी नहीं थी, बल्कि वो एक मॉन्स्टर थी, बहुत भयंकर वाली मॉन्स्टर जो कि सोल्जर को जान से मार देती है। साथ ही में हम यहाँ पे डॉक्टर लिम को देखते हैं जो कि सैंगवॉक के पीछे पीछे भाग रहा था और साथ ही में जो आखिरी बचा हुआ सोल्जर था जो कि अपने सीनियर को बचाने के लिए गया था उसे भी एक लड़का पकड़ लेता है और वो लड़का भी मॉन्स्टर था। यानी कि यहाँ पे जो इंसान है उनके पास में अलग ही तरीके की पावर्स है, वो मॉन्स्टर जैसे हैं लेकिन उनके अंदर गजब की पावर्स है। गाइस ये सीरीज देख के ना मुझे और भी कई सारी सीरीज याद आ रही है, जैसे कि हमने स्ट्रेंजर थिंग्स देखे थे, जैसे कि एल के पास में पावर थी कि वो अपने सबकॉन्शियस माइंड से किसी के साथ में कुछ भी कर सकती थी। और भी ऐसी कई सारी सीरीज है। डॉक्टर लिम अब ऑलमोस्ट सैंगवॉक के सामने पहुंच गए थे, जिसके बाद में सीन यहाँ यूनियू के ऊपर शिफ्ट हो जाता है जो कि अंदर आती है और उसे पता चलता है कि अब ह्यूनसू उठ गया है। लेकिन सबसे स्ट्रेंज बात ये थी कि ह्यूनसू अब पहले वाला ह्यूनसू नहीं रहा बल्कि पूरी तरीके से बदल गया है, उसके ऊपर उसका मॉन्स्टर हावी हो गया है। यूनियू ये देख ही रही थी और कहती है कि आखिर तुम कौन हो। ह्यूनसू का मॉन्स्टर कहता है कि ह्यूनसू अभी काफी ज्यादा थका हुआ है, मैं उसे इस हालत के अंदर नहीं देख सकता, हर वक्त तुम लोगों के चक्कर में उसने खुद को नुकसान पहुंचाया है और अब देखो उसकी क्या हालत हो गई है। यूनियू आगे बढ़ती है उसे नुकसान पहुंचाने के लिए, तो ह्यूनसू भी आगे बढ़ता और कहता है कि तुम मुझे नुकसान पहुंचा सकती हो, क्या तुम्हें ऐसा लगता भी है? ये सब कुछ तुम्हारे कारण हुआ है, तुम्हें खुश रखने के लिए इस लड़के ने न जाने क्या क्या किया है, लेकिन मैं अब इसके साथ में ऐसा बिल्कुल नहीं होने दूंगा। ये लड़का सिर्फ और सिर्फ हर्ट हो रहा है और कुछ भी नहीं। यूनसू के अंदर का मॉन्स्टर काफी ज्यादा एक्टिव हो चुका था। वो यूनियू के पास में आता है तो यूनियू पूछती है कि आखिर तुम करना क्या चाहते हो, तो यूनसू कहता है कि तुम बताओ आखिर तुम क्या चाहती हो, तुम यूनसू के साथ में क्या करना चाहती हो। सीन जिसके बाद में डॉक्टर लिम के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, जहाँ पे सामने जो खड़ा था सैंगवॉक वो उसे कहता है कि ये जगह तुम्हारे लिए बहुत मेमोरेबल है, साथ ही में मेरे लिए भी उतनी ही ज्यादा मेमोरेबल है, क्योंकि इस जगह पे तुमने तुम्हारे एक्सपेरिमेंट स्टार्ट किए थे। हमें एक सीन दिखाया जाता है कि कैसे डॉक्टर लिम ने एक्सपेरिमेंट करने के चक्कर में जो अपना फर्स्ट सस्पेक्ट था उसका हाथ काट दिया था और उसके अंदर के निकले हुए ब्लड से वो हमेशा टेस्ट किया करता था। डॉक्टर लिम कहता है कि हाँ मुझे पता है कि मैं बहुत ज्यादा पॉपुलर हूँ, मुझे काफी सारे लोग जानते हैं, लेकिन आखिर उनमें से तुम कौन से हो। जहाँ पे सैंगवॉक बताने लगता है कि मैं तुमसे कब से मिलना चाहता था, हमेशा से ही बस तुम्हारा ही वेट कर रहा था, और सबसे अच्छी बात ये हुई कि तुम अभी तक जिंदा हो, मुझे नहीं लगा था कि तुम जिंदा होगे। डॉक्टर लिम अभी भी यही पूछ रहे थे कि आखिर तुम कौन हो, क्या मैं तुम्हें पहले से ही जानता हूँ। अब यहाँ पे सैंगवॉक खुद के ऊपर से मास्क हटाता है, डॉक्टर लिम को कहता है कि चलो मुलाकात शुरू करते हैं, और उसके बाद में अपना अंदर से निकले हुए हाथ वाला वेपन सीधा एक बड़े से कांच के ग्लास पे मारता है जिसके पीछे एक बॉडी थी। डॉक्टर लिम ये देख के बहुत बुरी तरीके से डर गया था क्योंकि गाइस ये बॉडी वही थी जो कि एम एच वन की थी। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ी बात रिवील होती है जो कि सैंगवॉक यानी कि जिसके अंदर मियोंग का मॉन्स्टर था वो डॉक्टर लिम को कहता है कि क्या तुम जान पा रहे हो कि ये कौन है और क्या तुम मुझे जान पा रहे हो कि मैं कौन हूँ। मैं हूँ एम एच वन जो कि तुम्हारा सबसे पहला सस्पेक्ट था जिसके ऊपर तुमने सारे के सारे एक्सपेरिमेंट किए थे, या फिर मैं कहूँ कि मैं तुम्हारा दोस्त हूँ। अब गाइस दोस्त का मतलब ये है कि जो यी क्योंग का हस्बैंड था जिसे इस डिजीज के आने से पहले ही पता चल गया था कि कोई डिजीज आने वाला है और उसी ने खुद के ऊपर एक्सपेरिमेंट कराया था, क्या ये वही इंसान है या फिर ये हो सकता है कि वो दोनों इंसान एक ही इंसान है। इसी के साथ में ये सीन यहाँ पे कट हो जाता है, यानी कि ये भी एक बहुत बड़ा सस्पेंस यहीं पे रह गया और आखिर वो डॉक्टर लिम के साथ किस तरीके का बदला लेना चाहता था। जिसके बाद में सीन गाइस यहाँ पे ग्रीन होम अपार्टमेंट्स के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि एक एग था जो कि इवॉल्व हो रहा था, वो पूरी तरीके से अपना शेप ले चुका था और उसके अंदर से एक इंसान आके नीचे गिरता है। पूरी तरीके से नंगा इंसान था, शरीर पे एक कपड़ा भी नहीं था, बहुत ज्यादा स्लाइमी हो रखा था और उसके ऊपर कोई मॉन्स्टर अटैक नहीं कर रहा था। वो इंसान आगे आता है जिसकी हमें शक्ल दिखाई जाती है। ये इंसान और कोई नहीं बल्कि यूनियू का भाई, ग्रीन होम अपार्टमेंट्स में रहने वाला वो फर्स्ट रेजिडेंस, चश्मे वाला जिसने सबकी मदद करी है, यानी कि यॉन यॉक था। और इसी के साथ गाइस ये बहुत ही गजब अमेजिंग वाली सीरीज यहीं पे खत्म हो जाती है अपने साथ में कई सारे सवाल छोड़ के। अब बात आती है गाइस इन सारे सवालों की कि आखिर हमारे सामने क्वेश्चंस क्या क्या है। तो सबसे बड़ा क्वेश्चन कि जो ये यानी कि यूनियू का भाई जिसे वो लड़की अब तक ढूंढ रही थी कि आखिर मेरा भाई कहाँ गया है, वो मॉन्स्टर में बदल चुका था, तो आखिर ये इंसान में वापस से कैसे बदला। दूसरा क्वेश्चन कि डॉक्टर लिम ने जिसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया यानी कि वो मियोंग था, या फिर एम एच वन था या फिर यी क्योंग का हस्बैंड था, आखिर वो कौन था, ये एक बहुत बड़ा सस्पेंस है। ऊपर से वो डॉक्टर लिम के साथ में क्या करना चाहता है ये हमें आगे वाले सीजन में पता चलेगा। साथ ही में थर्ड नंबर का क्वेश्चन और उसका आंसर कि ह्यूनसू काफी ज्यादा बदल गया है, तो क्या वो यूनियो को नुकसान पहुंचाएगा या फिर यूनियो उसे वापस से सही कर देगी। साथ ही में फोर्थ नंबर का क्वेश्चन कि जहाँ पे जो नीचे इतने सारे लोग रह रहे थे, यानी कि आधे मॉन्स्टर आधे इंसान, उन सबको कौन केयर टेक कर रहा था, उन इंसानों के अंदर से मॉन्स्टर कैसे बनाए जा रहे थे, इन सब के पीछे का रीजन क्या है। जिसके बाद में फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन कि आखिर हानि अपने साथ में उस बस वाले अंकल को कहाँ पे लेके गई होगी। साथ ही में सिक्स नंबर का क्वेश्चन कि क्या यी क्योंग जो कि ऑलमोस्ट एक हाफ मॉन्स्टर में बन गई थी, क्या वो वापस से जिंदा बचेगी उस बड़े से खड्डे में गिरने के बाद, या फिर वो सच में मर गई होगी। सेवेंथ नंबर का क्वेश्चन यानी कि जो यी क्योंग की बेटी थी जो कि सबसे एक्सट्रीम मॉन्स्टर बनी थी कि अगर किसी को हाथ भी लगा ले तो वो इंसान मॉन्स्टर बन जाए बिना किसी सिम्टम के, तो आखिर उसका क्या होगा, उसका क्या पास्ट होगा, या फिर वो आगे जाके क्या लोगों के साथ में कर सकती है, ये एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है। जिसके बाद में क्वेश्चन नंबर एट कि वो जो छोटा सा बच्चा गायब हुआ था आखिर वो बच्चा कहाँ पर गया। इसी के साथ में चीफ ने एक लड़के को नीचे गिरा दिया था, तो आखिर नीचे बेसमेंट के अंदर उसने क्या छुपा रखा है और उसने उस लड़के को नीचे क्यों फेंका। गाइज मुझे ऐसा लगता है, ये मेरी कैलकुलेशन है कि ये जरूर उसका हस्बैंड है जो कि मॉन्स्टर में बदल गया था पूरी तरीके से, और वो अपने हस्बैंड को एक तरीके से सिक्योर करके उसने रखा है और उसे खाना खिलाने के लिए उसने उस लड़के को जरूर नीचे फेंका होगा, ये ऐसा बस मेरा मानना है। साथ ही में टेंथ नंबर का एक बहुत बड़ा क्वेश्चन कि आखिर सार्जेंट जो कि वो भी एक मॉन्स्टर के अंदर ऑलमोस्ट बदल गए हैं, तो उनका फ्यूचर क्या होने वाला है, आखिर वो किस तरीके के मॉन्स्टर में बदलेंगे। तो गाइस बहुत सारे सस्पेंस है, बहुत सारे क्वेश्चंस हम लोगों के सामने खड़े कर दिए गए हैं और इन सब के आंसर हमें सीजन थर्ड के अंदर ही मिलेंगे। तो गाइस जब भी सीजन थर्ड आएगा मैं आप लोगों के लिए जरूर लेकर आऊंगी। आप लोगों को ये सीरीज कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। आप लोगों के अगर कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट्स है तो मुझे comment सेक्शन में भी बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से किसी नई सीरीज में, तब तक के लिए टाटा।